दोस्तों, अगर आप भी अपने एक नंबर से दो मोबाइलों में अपने WhatsApp को चलाना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूं कि, कि कैसे आप अपने एक नंबर से एक दो नहीं बल्कि तीन तीन मोबाइल में अपने एक नंबर से WhatsApp चला सकते हो। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। और अगर आपने अभी तक के हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी नॉलेजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक मोबाइल जो फ़ोन वन है, इसमें मेरा WhatsApp यहाँ पे ओपन है, जिसमें मेरा सिम पड़ा हुआ है। और एक तरफ यहाँ पे दूसरी आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग देख सकते हैं जो कि दूसरा मोबाइल है, इसमें मैं अपना WhatsApp चलाने वाला हूँ बिना ओटीपी के। तो यहाँ पे हमें करना क्या होगा, अपने WhatsApp को चलाने के लिए हमें यहाँ पे WhatsApp को ओपन करना है। एंड कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है जिसमें आपको जो यहाँ पे लैंग्वेज सिलेक्ट करनी, लैंग्वेज सिलेक्ट करके यहाँ पे हमें नेक्स्ट वाले जो ऑप्शन आ रहा है इस पर नेक्स्ट वाले पे क्लिक कर देना एंड एग्री एंड कंटिन्यू पे फिर से हमें यहाँ पे क्लिक करना एंड थ्री डॉट जो ऊपर की ओर हमें दिख रहे हैं यहाँ पे सिंपली हमें उस पे थ्री डॉट पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे हम इस थ्री डॉट पे यहाँ पे क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है लिंक टू एग्जिटिंग अकाउंट। तो यहाँ पे जो एक ऑप्शन आता है लिंक टू एग्जिटिंग अकाउंट होगा, उस पर हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करते हैं दोस्तों, हमारे सामने बार कोड आ जाता है। अब हमें अपने वाले फ़ोन में क्या करना है, जिसमें हमारा WhatsApp पहले से ओपन है, उसमें हमें थ्री डॉट जो दिख रहे हैं उस पर सिंपली हमें क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे लिंक्ड डिवाइस का एक ऑप्शन आ रहा है, लिंक्ड डिवाइस, तो यहाँ पे लिंक्ड डिवाइस वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और फिर से यहाँ पे लिंक आ डिवाइस वाला एक ऑप्शन आ जाता है। सिंपली हमें उस पर क्लिक कर देना है। जैसे हम उस पर क्लिक करेंगे फिर एक ऑप्शन आ जाता है, उस पर कैंसिल कर देना है। एंड कैंसिल जैसे ही करेंगे हमारा यहाँ पे बार कोड वाला ऑप्शन आ जाता है। यही बार कोड हमें स्कैन कर लेना है अपने दूसरे वाले फ़ोन में जिसमें हमें WhatsApp ओपन करना है। जैसे ही हम अपने बार कोड को स्कैन करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा जो WhatsApp है वो यहाँ पे हमारे दूसरे फ़ोन में सिंपली सिर्फ और सिर्फ बार कोड स्कैन करके हमारा यहाँ पे WhatsApp ओपन हो चुका दूसरे मोबाइल में। और यहाँ पे एक्टिविटी भी दिखा रहा है कि यहाँ पे एंड्रॉयड टेन में आपका जो WhatsApp है दूसरे मोबाइल में वो यहाँ पे लॉगिन हो चुका है। तो आप भी इसी स्टेप को फॉलो करके एक दो नहीं बल्कि चार चार मोबाइलों में अपने सेम नंबर से WhatsApp को चला सकते हो चार मोबाइलों में। अब इसे लॉग आउट अगर आपको करना, लॉग आउट करने के लिए एंड्रॉयड टेन जहाँ पे दिखा रहा है आपको आ, अपने फ़ोन नंबर वन में, वहाँ पे यहाँ पे हमें क्लिक करना है एंड्रॉयड टेन पे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं एंड्रॉयड टेन पे, फिर लॉगआउट वाला ऑप्शन आ जाता है। सिंपली हमें जैसे लॉगआउट वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करते हो वैसे ही आपका जो लॉगिन हुआ था दूसरे मोबाइल में WhatsApp वो अपने आप से ही यहाँ पे लॉगआउट भी हो जाता है। तो सिंपली आपको ये वीडियो कैसी लगी है, अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दें और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें।